तो एक दम जो है गोल्ड फिश की तरह दिख रही है टीता माया की कोटिया एक्ट्वल है जहां बनाई गई है जीता जी इनकी डंग से काईदे की मूर्थी नहीं है हेलो एंड वल्कम टुदा चैनल तो दोस्तों मैं हूं नवनीत और मेरे चानल देशी मोटाड में आपका स्वागत है तो आज फिट से जो हम लोग कही घूमने जा रहे हैं अपने के स्थाउस से निकल के और घूमने कहा जा रहे मैं आपको बता रहो हूं आज हम लोग जा रह ऑख यहां वह जो है रोका था तो वही जगह पर हम लोग जा रहे हैं और मतलब काफी आती है जगह ऑविसली चलते हैं अभी फिलहाल कैप कर रहे हैं कैप कर रहे हैं बुखवा जी आ रहा है चलो ठीक है आएगा तो जाएंगे तब तक जो हैं चिडियों कि चैचाहत सुन है मस्त एफ्यू मोमेंट्स लेटर हम लोग ऐसा टाइम पर हैं बहुत तेज़ धूप है और यहां अरिशी वालमिकी जी की सोने की मुर्ति है तो आए दिखाते हैं यह पूरा व्यू दिखाता हूँ कि यह सरोवर है अब मैं डालता हूँ यह बंदारी बाप लेवाप देखिए अब मतव है और हो बाइव बाई है एक ही जगा डालो देखो साभी ट्ठी हो जाएंगी एक जगा डालो सब लोग रूप आत्में टीच हम पर एक यह बंदा लिए देखे कितनी ब्यूरी है सब्सक्राइब हो गया चले केल का ताम पाइसा आजम मठली और अपने अपने प्टेगार कि तो एक दम दो है गोल्ड गोल्ड फिश की तरह दिक रही है इतनी बड़ी कौन सी आती है जी गुल्डन कलर की तब भी बहुत बड़ी है यह इदर में मंदिर जो कि सेंटर में पान इसको बढ़ियां से दिरे दिरे इधर भी जाना है वैसे तो लेकिन अभी उधर नहीं पहले इदर सेंटर में जाते हैं सब्सक्राइब में मंदिर और क्या लिखाया है यह पढ़ा जाए यह भगवान वालमिकी की मंदिर है तो आये चलते हैं अंदर उनकी मूर्ती है सोने क कि यहां का मैं आप आपको पूरा पढ़ियां से विउ दिखाता हूं साथ में देखो उपर इता सुन्दर प्यारा सा जूमर लगा है बहुत है भी है बहुत है इसकी मीडियो में इसकी उंचाए नहीं पता लग रहे होगी लेकिन बहुत उंचाए और यह सोने की मूर्ती है वालमी की भगवान की सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें अब हम लोग जो है सीता माता के मंदिर जा रहे हैं ठीक है आजाओ चलते हैं पीछे से आयते हैं अब इधर जा रहे हैं और यह इधर ही जो है शीता मा और जो भी मंदिर है देखते हैं लवकुष पाट साला यहां पे लवकुष पढ़ते होंगे यहां पर यह देखो लोगोंने बांध रखे हैं चोटे-चोटे मंदिर और यह में मंदिर है अब इसके अंदर चलते हैं अब आरी चीजे तो कि महाराजी की मूर्टी है अच्छा लवकुष जी की मूर्टी रखी है और महाराजी की फोटो है देखो इधर तुल्सी महिया है देखो संकर जी है देखो यह है एक्च्वल पाट साला जहां पर पढ़ाई पी坐 here कि लिखना बनाती गई बाद में देखी यह लोगों ने घर बनाते हैं इतों से बेना रख इधर भी मूर्टी बननी है छोटी सी यहां सीता माता की कुटिया अच्छा यह सीता माता की कुटिया और लव कुछ का जन अस्थान है जहां बगवान बल्म की जिने कंखों में प्राहण डाल कर कुछ को प्रगट किया था जो लव से एक महीना छोटा था have been putting is life in Welp यहां साइद लोग मनत मांगते हूँगा तो गुट चाड़ा है यही पे आप सीता मंद एक कुटिया थी Aha tiếpर को सिता महीन के इस है कि यहां यहां बनाए गई है यहीं पर थी और यहां वोगों ने गुड़े छड़ाय रखें बहुत सारे जैसीता में यहां थी बाहर से कुछ ऐसा दिखता है दिखाता हूं थोड़ा बैक होके यह है छोटा सा और यह आश्रम था यहां पर देखिए हवन कुंध है और इसकी राख जो ऐसे प्रसाद मिलती है जो खानी होती है यह रास्ता जाता है जहां पर लवकुछ ने गोड़ा पकड़ कर बांदिया था रामदी का तो आज हम तलते हैं इस जगह पर ही यह मंदिर बन कि इधर जो है फोटो फोटो रखे है यही वह पेड़ा है जिसमें राम जी का गुड़ावान तो यह मतलब असली वाला वही पेड़ा है या उसकी जगह करना सुरू किया इस बट के नीचे तपिश्या किया है और यहीं पे जब हवार राम ने अश्यू में ग्यक करके दोड़ा चोड़ा तो लोकुछ जी ने इस चुनों की लिखा देखकर रूमने पकर के बांदा था यहां बांदिया अच्छा है बहुत कुराना है त्रेता य जिनने आज वालमी की समाज कहा जाता है तो यहीं पे जो है यह वालमी की जी थे जिन्नों ने यह रचना की थी रामाइड जी है यहां देखें लवकुष जी ने रोग रखा है नाम जी का गोड़ा इधर कौन है तहीनी तरफ में मालू ठीक है यह बंद कर रखा है वे आए यह साइड से लुक दिखाता हूं यहां का पूरा ठीक है अभी हम लोग इधार से आ रहे थे और यह देखो अब यह हम लोग अभी कवर किये थे जहां पर आश्रम था इधरी और उसके उस तरफ जो है लवकुष जी ने वह पेड़ था जहां पर राम जी का घोड़ा बांग गया था और इस साइड जो है यह सेंटर में वालमिकी जी का जो महरसी वालमिकी थे उनका जो है मंदिर बनाए गया है और सुने की मूर्टी है अब इसमें मैं कुछ अपनी फीलिंग्स करना चाहता हूं एक चीज मैं वैक्त करना चाहता हूं डिस अपॉइंटमेंट यहां पर कोई भी जो है मतलब आप यह देखो इतना एतिहासिक स्थल है जहां सीता मा रुखी जिस आश्रम में जंगल था यह और जहां पर लवकुष जी पले बढ़े पैदा हुए वहां पर धंग से एक भी सीता जी की मूर्टी नहीं है वह छोटी सी है नहीं लवकुष की से मूर्तिये वर साइड में मूर्थी बनी और यहां पर वालमी की जी कि मूर्थी और बिलकुल होना विचे यहां वालमी की जी कही मंदिर किर लेकिन भाई साब मराम नहीं आए भई सीता जी की मूर्ती नहीं है धंक से कहीं मतलब जिस लेवल की होनी चाहिए यह इधर जो है बालक नाथ जी है जै हो आई संकर जी के उतार है जै संकर जै हो पुरा परिवार शीव जी का जै हो गुरु जी है यह भगत राम जी तो हिंदू धर्म का जो है एक एतिहासिक स्थल है और यहां हिंदू धर्म से डिलेटेड जुमेन है श्री राम जी और शीता जी इनकी डंग से काईदे की मूर्ती नहीं है यह तो मतलब बड़ी वीर्ड वाली बात है ना मतलब लग रहा जैसे गुरुद्वारे यह एक्चुली म अब ही पार्टिशन म्यूजेम आ गया हूँ और कल तो बंद हो गया था टिकेट नहीं मिल पाया था छे बजी गया था आज हम साढ़े पार वेजे पहुंच रहें तो अल्मस्ट बाटर पर हैं एनिवेज टिकेट लेके अंदर जाते हैं धाइसो रुपए की एक टिकेट है और अंदर जाएंगे और फिर जो है देखते हैं और आपको दिखाते हैं स्मॉल करेक्शन है फॉर्नर्स के लिए 500 रुपए हैं हम इंडियन्स के लिए 10 रुपया है पर पर परसन ठीक है जी तो सारी मिश्टेक हो गया कोई बात नहीं आज जो चलते हैं अंदर चलते हैं यहां पर हम लोग अंदर आगे अंदर बाहर आगे हैं और मुड खारा बोजाता है ऐसी वीडियो और फोटो वगरा सब्सक्राइब हो जाता है और इसका यह चीज ऐसा ही कि आप आओगे तब आपको दर्थ समझ में आएगा प्रोब्म पर जाएगी इसलिए अच्छा है कि अब कुछ और जो भी कुछ आज अगरेक्ट मतलब करने जाते हैं जो भी कुछ करते हैं तब देखते हैं अगर्वाइस फिलहाल तो यह वाले हो गया कि आए कि आख इस विए इस ए कि अफ्ड़र प्रूंग पुछ कर दो दो आज कर दो आज कर दो आज कर दो आज कर दो आज ऑन